दोस्तों, हर किसी के घर में ऐसा कोई ना कोई एक इंसान तो ज़रूर होता है जिसे परवल खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। लेकिन अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से parwal ki sabji बनाएंगे ना, वो जो नहीं खाता है वो भी उंगली चाट कर खाएगा। इस रेसिपी को अगर आप घर पे ट्राई करेंगे तो आप यकीन मानिए नॉनवेज भी इसके सामने फीकी लगेगी आपको। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। इसके लिए हमें लेना है परवल। मैंने थोड़े छोटे साइज़ का लिया है और इसे मैंने धो के पोंछ के साफ़ सुथरा करके रखा है। इसे पहले काटेंगे। इसके जो दोनों साइड के हिस्से होते हैं उसे निकाल लेना है और इस तरह से तिरछा काटना है। इस तरह से ये देखने में बहुत ही अच्छा लगता है और खाने में भी टेस्टी लगता है क्योंकि मसाले इसके अंदर अच्छे से जाते हैं। देखिए इस तरह से सारे परवल को हम काट के तैयार कर लेंगे। जो थोड़े से लंबे होंगे उसे हम तीन टुकड़ा करेंगे, जो छोटे होंगे उसे दो टुकड़ा। और मैंने ये दो आलू लिया है, ये आलू parwal ki sabji है, मैंने इसमें आलू डाला है। आप चाहें तो आलू के बदले भी इसे बना सकते हैं, मतलब बिना आलू के भी। अब हम एक कढ़ाई में तेल ले लेंगे क्योंकि हमें इन परवल को फ्राई करना है। फ्राई करने के लिए गरम तेल में हम जैसे ही परवल को डालेंगे फिर इसे क्या करना है, हमें ढक देना है क्योंकि इससे बहुत ही ज़्यादा तेल छिटक के गिरता है। तो आप थोड़ा ध्यान से करें। अगर आप इसे सैलो फ्राई करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। सैलो फ्राई करके भी बनाने पर ही अच्छा लगता है, लेकिन सैलो फ्राई करने में बहुत थोड़ा टाइम चला जाता है और इस तरह से ये ज़्यादा टेस्टी लगता है। देखिए ये सुनहरा हो गया है। इस तरह से सुनहरा जब हो जाए तब हम इसे क्या करेंगे, तेल से निकाल के अलग करके रख लेंगे। दोस्तों अगर रेसिपी अगर आपको ज़रा से भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल में अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आलूओं को भी हम उसी तरह से ही फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सुनहरा कर लेना है, इसे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा ये। देखिए ये आलू भी तैयार हो गया है, इसे निकाल के हम रख लेंगे। सब्जियां जब फ्राई हो जाए तब उसे अलग करके रख लेंगे। अब हम मसाले की तैयारी करेंगे। एक चम्मच मैंने लिया है यहाँ पर धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर और ये डेढ़ चम्मच मैं ले रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तीखापन आप अपने स्वाद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ले रही हूँ फ्रेश दही, ये मैंने घर में जमाया है, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया दही जमा है। दो चम्मच दही लेना है। आप भी घर पे इस तरह से दही जमा सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से बनता है।
अब हम इन मसालों को मिक्स कर लेंगे। मसाले को ना दही के साथ मिक्स करके रखने पर मसाले का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ जाता है और जो सब्ज़ी है उसका स्वाद भी बढ़ जाता है। ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा था तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। आप चाहें तो छाछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उससे क्या होगा ना, सब्ज़ी में खटास ज़्यादा आ जाएगा, इसलिए मैंने पानी का इस्तेमाल किया है। इसे मिक्स करके साइड में रख लेते हैं। अब एक ग्राइंडिंग जार में हम ले लेंगे तो टमाटर और तीन से चार हरी मिर्ची। हरी मिर्ची ज़्यादा तीखा नहीं है, बस मैंने इसे फ्लेवर के लिए लिया है। और ये छः से सात काजू लिया है मैंने। इन सबको पीस के बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे। देखिए पेस्ट भी तैयार हो गया है, इसे साइड में रख लेते हैं। अब एक कढ़ाई में लेंगे तेल। मैंने यहाँ पर तीन बड़े चम्मच तेल लिया है। इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी सी तेज़पत्ता, ये दालचीनी का एक टुकड़ा लिया है, दो हरी इलायची। अब हम इसमें डालेंगे तीन प्याज। मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और इसे बहुत ही बारीक काटा है। चॉपर में मैंने चॉप कर लिया है। आप चाहें तो चाकू से काट सकते हैं या फिर कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। प्याज को मैंने सुनहरा करके भून लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन पेस्ट को भी मीडियम फ्लेम पर भूनना है। हाई फ्लेम पर नहीं करें, लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनें, जैसे इसका कच्चापन निकल जाए और इसमें से बढ़िया सी खुशबू आने लगे, एकदम भीनी भीनी सी। देखिए ये मसाला तैयार हो गया है। अब हम इसमें जो सूखा मसाला को हम सोक करके रखे थे, मतलब भिगो के रखे थे, वो ऐड कर देंगे। ये मसाला डालने के बाद कटोरी में भी मसाला थोड़ा लगा हुआ है, इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे भी मिक्स कर दूँगी। देखिए कुछ भी हमारा वेस्ट नहीं होना चाहिए। अब इसे भूनेंगे। ये मसाला जब तक अच्छे से भुन जाए और तेल से अलग होने लगे तब तक इसे भूनना है और फ्लेम को ना दोस्तों लो टू मीडियम पर ही रखेगा। मसालों को हाई फ्लेम पर भूनने पर क्या होता है ना, अच्छे से ये भूनते नहीं हैं और जल जाते हैं। देखिए ये स्पैचुला से अलग होके गिर रहा है, मतलब इसमें नहीं चिपक रहा है और तेल भी अलग होके दिख रहा है। अभी यहाँ पर डालना है काजू और टमाटर का पेस्ट जो हमने तैयार करके रखा था। इसे भी अच्छे से पकाना है। मसालों को बढ़िया सा इस सब्जी में पकाना बहुत ज़रूरी है। अगर ये मसाले थोड़े से भी कच्चे रहेंगे सब्जी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बेकार हो जाएगा। इसलिए आप इसे अच्छे से भून के बढ़िया से बनाएं तो ये ज़्यादा फ्लेवरफुल और टेस्टी बनेगा। स्वाद के हिसाब से इसमें नमक डाल देंगे। थोड़ा सा भुना हुआ कसूरी मेथी भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है।
परवल और आलू पहले से पक चुके हैं, मतलब हमने उसे फ्राई करके रखा है, इसलिए उसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए मसाले को अच्छे से पका लेंगे। ढककर दो से तीन मिनट पकाएंगे। देखिए ऊपर में ये तेल अलग होके दिख रहा है, ये मसाला तैयार है। अब हम इसमें आलू और परवल को ऐड कर देंगे। इसे और थोड़ा सा फ्लेवरफुल बनाने के लिए डाल रही हूँ मैं गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसी तरह से ही इसे लो फ्लेम पर पका के सूखा सूखा बनाकर भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा तरी वाला बनाऊंगी। एक कप और दो तीन चम्मच एक्स्ट्रा पानी मैं इसमें डाल रही हूँ ताकि इसे अच्छे से पका सकूँ। देखिए आप अपने ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। इसे हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए पकाएंगे, फिर स्लो फ्लेम पर दो मिनट। फिर देखिए हमारा गर्मा गर्म सब्जी तैयार है। इसे रोटी, चावल, पराठा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और ये नॉन वेज से तो बेहतर है। तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। Thank you.